हाई गाईज नमस्ते आप सभी का मेरी चैनल वालड़ फ्लावर सेमसिक्टी टैट पे स्वागते गाईज आप सब कैसे हो आप सब ठीक होंगे गाईज तो आज के हमाई रिडिंग है वर्गो यानि कन्या रासी के लिए आपके लोग प्रेडिक्सान जून मेने की क्या है यह सबी बाते सबी के साथ resonate नहीं करेगी और गाईज आप मेरी चैनल के मेंबर बना चाहते हो तो सब्सक्राइब के साथ जो ब्लू कलर का जॉइन लिखा हो है उसके आप पर आप क्लिक करेंगे तो इसमें आपको option मिलेंगे option के साथ benefit भी लिखे है वो आप पढ़ कर एक option चू करती ही या नहीं Three of Wands The High Priestess The Moon Seven of Wands Eight of Swords Bottom to Deck हमारे पास है Five of Wands Aries, Lue, Sagittarius, Cancer, Spices, Copio Gemini, Libra, Aquarius ओके आपके परसन आपको प्यार करते है या नहीं? Yes, प्यार तो बहुत करते हैं लेकिन बीच में आ गया है मून इसका मतलब यह होता है कि वो बहुत जादा मिस्टिरियस होंगे आप से मुरम में बड़े हो सकते है या छोटे भी हो सकते है और वो अपने बहुत सारी बातों को छुपाना पसंद करते है वो आपको बिल्कुल भी पसंद नहीं है लेकिन आप उनको प्यार करते हो इस वज़़े से लटको करते हो आपको अभी भी लगता है कि मैं अपने आपको बंधा हुआ महसूस करता हूँ क्योंकि वो उनकी इतनी ज़्यादा फिलिंग नहीं बताते है इस वज़़े से आपको लगता है कि ये कब अपनी फिलिंगों को मेरे साथ साजा करेंगे ओके अब देखते हैं कि आप दुनों का रिस्ता कैसा है बाइद भूक के वन मेंट गाइज आप दुनों का रिस्ता कैसा है कि लैटिंग गो फियोंड इल्यूजन एलेंग टॉलिटिक्स दी बॉस सीबीलिटी बाटम टे रैख हमारे पास से अंडृस्टैंड करते हो लड़ करने की कोश्चज करते हो क्योंकि आप उनको प्यार करते हो इस वज़र से आप सब कुछ सहलेने के लिए भी तैयार हो और आप अपनी तरिके से बहुत ज़दा एफ़र्ट लगाते हो काईस आपको कभी-कभी दिमाग में, मन में, दिलों दिमाग में चलता रहता है कि ये कहीं मेरे साथ गेम तो नहीं खेल रहा है बार-बार आपके दिमाग में ये ही चलता है कि ये मुझे धोका तो नहीं देखा आगे चलकर कहीं इसके मन में कुछ खोट तो नहीं है ये अच्छा इंसान भी है या गलत इंसान है आप अपने परसन को लेकर बहुत अदर सोचते हो काईस लेकिन आपके परसन आपको बहुत प्यार करती ही और यही सच है वो आपके साथ जब होते है तो उनको अंदर से हीलिंग महसुस होती है इस वज़र से वो आपको छोड़ना नहीं चाहते है उनको सीफ यही लगता है कि आपके साथ ही मेरी जैने की possibility है मतलब कि वो आपके साथ ही पूरा future देखते है वो आपके साथ ही आगे बढ़ने के बारे में सोचते है उनको आपके साथ ही सब कुछ अच्छा लगता है वो आपके बगेर किसी और female या male के बारे में नहीं सोचते है वो 24 hours आपके बारे में ही सोचना पसंद कते हैं उनके दिल और दिमाग में आपके ही थोर्ट चलते रहते हैं उनकी राय आपको लेकर यही है कि आपके जैसा पसंद उनके लिए खास है क्योंकि रियरली में आप उनको अच्छी एक फिलिंग देते होंगे आप बार बार उनको कहते भी होंगे I love you, मैं आपको बहुत प्यार करते हूँ इस तरह से भी आप कहते होंगे तो guys, यह person आपके उपर फिदा है लेकिन आपकी जो उनके लिए energy है वो यही है कि कहीं वो मेरे साथ mind game तो नहीं खेल रहा कहीं वो मुझे आगे चल कर छोड़ तो नहीं देगा इस तरह से आप सोचते हों उनको लेकर अब आप दुनों का future क्या है fork in the road here and now milk and honey to the sea आप दुनों का जो future है वो काफी अच्छा है बहतरीन है, खुबसूरत है और interesting है क्योंकि milk and honey का मतलब होता है कि बहुत सारा प्यार आप एक दुसरे को करोगे और आप एक दुसरे के बगड़ नहीं रह पाओगे आप marriage के बाद भी एक दुसरे के साथ जादा वक्त बिताओगे और एक दुसरे को पूछ कर ही कुछ भी काम करोगे और आपके life में जो भी परिसानी आएगी आप दुनों साथ मिलकर उसको solve करने की कोसिस करोगे बहुत खुबसूरत अब हम देखते है काईस की 2022 में आपके साथी होगी या नहीं आप ट्विम फ्रेम या सोल मेट की जर्नी में हो सकते हूं गाईस रेश्ट अं रेजुवेशन एंजल अफ लॉव कौनो कोपिया बटम ट्रेक हमारे पास से जर्णी तो आप दुनों की साथी 2022 में हो जाएगी और जिन लोगों की लाइफ में किसी भी तरह कि आप ट्रिंट्री में सोल मेट की जर्नी में हो तो उनको वक्त लग सकता है मतलब आप किसी भी तरह की जरनी में हो कार्मिक हो या फिर सोलमेट या टिन फ्रेम हो लेकिन आपने अपने जरनी कम्प्लिट कर ली होगी तो आपके 2022 में साधी हो जाएगी क्योंकि टिंट्रेम और सोलमेट में सेवन स्टेज होते हैं वो अपने पूरे कल लिये होंगे तो आपके 2022 में साधी हो जाएगी और वैसे 2022 में बहुत ज़्यदा लोगों के साधी होने के चांसे से ओके अब हम देखते हैं काईस के आप दुनों की रिष्टे में थोड़ पाटी है या नहीं यूनिवर्स टिवाई दी चैरियट थ्री ओप पैंटिकल सेवन पैंटिकल बॉटम डेक हमारे पास है थ्री ओफ वांड्स ओके आप दुनों की रिष्टे में थोड़ पाटी है काईस ओके और वो कुछ लोगों के लिए मेल या फिमेल है और कुछ लोगों के लिए आपके परसन की सॉरी केरियर है और केरियर की वज़े से साइद वो आपको कुछ बताते नहीं होंगे और कुछ लोगों के लिए मेल फिमेल भी है तो ये मेल फिमेल है वो तो साइड हो जाएगी गाइस क्योंकि आपके परसन बहुत ज़्यादा मैचेर है मैंने स्टार्टिंग में ही आपको कहा था कि वो किसी की बात में आने वाले नहीं है चाहे कोई भी उनको उत्सा ले या लुभा ले या किसी भी अट्रक करने की कोसिस करे वो किसी के भी बातों में आने वाले नहीं है क्योंकि वो आपके साथ ही अपना future दिखते है इस वज़र से और आपकी तरफ से कोई third party हो तो आप उनको दूर कर दीजिए क्योंकि इसके उपर focus किजिए आप उनको प्यार करते हो तो इसके उपर ध्यान दीजिए किसे दूसरे के उपर ध्यान देना भन किर जिए क्योंकि आपकी तरफ से भी दिखाई दे रहा है कि आप किसे से बाते करते हो आप जिनको प्यार करते हो उसके उपर ध्यान दीजिए किसी को चीट मत करिए और आप जिनके साथ बाचित कर रहे हो वो इंसान आप से आधर रखते हुए बैठा हुआ है कि कहीं आप उनको लोगों के पार्टनर के लिए कैरियर होड़ पार्टी ओक्किय साथ बदल जाएगीं ठीक हो जाएगा ये आपकी अगर आपकी रेडिंग अच् docs लगी हो तो मेरी चैनल को लाइक कर लाईक करें करें सब्सक्राइब करको जरू में बताएं भाइक का है